हेलो दोस्तों, आज बनाते हैं एक नई रेसिपी जिसका नाम है चाय वाली मठरी, एकदम लाजवाब, हेल्दी एवं टेस्टी। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। मॉर्निंग के ब्रेकफास्ट में इसे आप बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में सर्व कर सकते हैं। चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट डालते हैं, उसमें कैसे बनाते हैं इसे। चलिए लेते हैं एक कप मैदा। मैदा लेने के बाद में लेते हैं एक कप सूजी। सूजी लेने के बाद में इसमें डालते हैं वन टेबल स्पून सॉल्ट, मतलब नमक। नमक डालने के बाद वन टेबल स्पून चाट मसाला। चाट मसाला डालने के बाद थोड़ी सी डालते हैं अजवाइन। अजवाइन डालने के बाद हाथ की सहायता से अच्छी तरह से इसे मिक्स करेंगे। इतना मिक्स करेंगे पूरे आटे और सूजी में मिक्स हो जाए अजवाइन। उसके बाद डालते हैं दो टेबल स्पून घी डाल सकते हैं आप, या तो ऑयल डाल सकते हैं। मैंने ऑयल डाला है। ऑयल डालने के बाद में इसको अच्छी तरह से फिर रगड़ रगड़ के हाथ की सहायता से मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद हाथ की मुट्ठी बांधेंगे। देख सकते हैं मेरा पूरी तरह से आटे में मिक्स हो चुका है ऑयल। उसके बाद इसमें ऐड करते हैं थोड़ा थोड़ा पानी। पानी ऐड करने के बाद में इसको अच्छी तरह से गूँथेंगे आटे को। एक अच्छा सा डो तैयार करेंगे। देख सकते हैं मेरा डो पूरी तरह से तैयार हो चुका है। उसके बाद इसे एक प्लेट से ढक कर रख देंगे। कम से कम 20 मिनट तक ढक देंगे। आटे का डो पूरी तरह से फूल जाएगा, क्योंकि मैदा है ना, मैदा में सी ओ टू गैस बबल्स होती है। उसके बाद डालते हैं one table spoon oil. Oil डालने के बाद इसमें सर्व करते हैं एक टेबल स्पून मैदा। मैदा सर्व करने के बाद अच्छी तरह से बैटर को बना लेंगे, एकदम ऑयली बैटर बनाएंगे। उसके बाद अब आते हैं अपने डो पर, जो मैंने अभी मैदे का डो रखा था तैयार करके, उसका को फिर अच्छी तरह से गूँथेंगे। जितना भी इसमें एक्स्ट्रा पानी होगा सूजी पूरी तरह से स्पंज कर जाएगा, मतलब सूख जाएगा। सूजी से पूरी तरह से पानी सूख सूख लेगा। उसके बाद इसकी काटते हैं छोटी छोटी लोई, ज़्यादा बड़ी लोई नहीं काटेंगे, कम से कम पाँच छः लोई काट लेंगे। देख सकते हैं मैंने पूरी तरह से लोई काट लिया हूँ। एक प्लेट पे, मतलब एक मेज़ पे मैंने सर्व कर लिया है। उसके बाद में इसमें सारी लोई को एकदम लोई जैसी कर लेंगे। उसके बाद इसे एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। देख सकते हैं मैंने सारी लोई एक प्लेट में सर्व कर लिया है। उसके बाद में अब इसे बेलेंगे। मेन प्रोसेस बेलने का रहता है। उसके बाद इसमें लगाते हैं सूखा मैदा। मैदा लगाने के बाद में दो लोई आपस में फोल्ड करेंगे, मतलब दोनों साथ को बेलेंगे। अच्छी तरह से आप मैदा लगाएंगे सूखा आटा कि आपस में दोनों लोई चिपके ना, अलग अलग रहें। और उसका मैंने एक लोई लिया है, एक लोई अलग रख दिया है। उसका बेलन की सहायता से इसे अच्छी तरह से बड़ा सा पराठा बनाकर तैयार करेंगे, जैसे रोल बनाया जाता है वैसे तैयार करेंगे। उसके बाद इसकी प्रोसेस अलग रहेगी, एक अलग तरीके से बनाएंगे। उसका दूसरा पराठा भी मैंने बेल लिया था। सारे इसी तरह पराठा मैं बेल लूँगा। एक एक करके मैं सर्व करके आपको दिखाऊंगा। जितने मैंने पराठा बेला हूँ उसे आपको एक एक सर्व करके दिखाता हूँ। उसके बाद में एक पराठा को रखते हैं मेज़ पर। मेज़ पर रखने के बाद इसमें डालते हैं जो मैंने अभी ऑयल का बैटर बनाया था उसे दिखाता हूँ। उसे मैं इसी पराठे में एक टेबल स्पून डालते हैं इसमें। उसका जिसको अच्छी तरह से लेप लगाएंगे। लेप लगाने के बाद इसमें डालते हैं सूखा मैदा।
मैदा डालने के बाद इसी के ऊपर एक सर्व और करेंगे पराठा। पराठा सर्व करने के बाद में इसको अच्छी तरह से चिपकाएँगे पराठे को। उसके बाद फिर लगाते हैं इसमें एक और बैटर मतलब एक टेबल स्पून बैटर लगाते हैं। बैटर लगाने के बाद में फिर इसको पूरी तरह से फैलाएँगे। फैलाने के बाद में इसमें डालते हैं सूखा आटा। सूखा आटा डालने के बाद में इसके ऊपर सर्व करते हैं एक और पराठा। एकदम परत परत लेयरदार पराठा लगाते जाएँगे और एक अच्छी सी मठरी बन के तैयार होगी। फिर लगाते हैं इसमें ऑयल, कम से कम दो टेबल स्पून। इतना लगाएँगे ऑयल कि पूरी तरह से पराठा एकदम चिपकते जाए मतलब पूरी तरह से एक एक करके बैठते जाए पराठा को। उसका फिर इसके ऊपर लगाते हैं सूखा आटा। सूखा आटा लगाने के बाद में इसको साइड से फोल्ड करेंगे, जैसे रोल फोल्ड किया जाता है वैसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद एक अच्छी तरह से रोल बना लेंगे। रोल बनाने के बाद इसको एक बेलन, हाथ की बेलन से इसे बेल देंगे। उसके बाद इसे साइड से बेलेंगे मतलब गोल करेंगे साइड से। गोल करने के बाद में अब इसकी बनाएँगे चिंगरिया। चिंगरिया बनाने के बाद हाथ की सहायता से दबाएँगे। दबाने के बाद में इसमें लगाएँगे सूखा आटा। सूखा आटा ये लगाएँगे कि पूरी तरह से एकदम परत लेयरदार एकदम अच्छी सी मठरी बन के तैयार हो। उसके बेलन की सहायता से इसे अच्छी तरह से बेलेंगे, एक अच्छा सा पराठा तैयार करेंगे। इसमें कम से कम पाँच छः पराठे होंगे, जितना आप बड़ा कर सकें उतना बड़ा कर सकते हैं। एकदम लेयरदार करेंगे बड़ा तो एकदम पतली पतली मठरी बन के तैयार होंगे। देख सकते हैं आपको मैं साइड से कोने से दिखाता हूँ। देख सकते हैं पूरी तरह से एकदम पतली लेयर है और अच्छा सा पराठा बन के तैयार हुआ। उसके बाद एक लेते हैं ग्लास, पानी पीने वाला ग्लास लेते हैं। उसके बाद इसकी कटिंग करेंगे, छोटे छोटे एकदम मठरी बन के तैयार होगी ये। सारी इसी तरह कटिंग कर लेंगे। एक ग्लास लेंगे, ग्लास में धारी होनी चाहिए। इसकी करेंगे कटिंग। एक एक ही सेम में बनाएँगे मठरी, जैसे मार्केट में अवेलेबल लेते हैं चाय की दुकान में, वैसे ही मठरी बन के तैयार होगी। ये लेयरदार मठरी होगी, आप खाने पे ये क्रिस्पी लगेगी। सारी इसी तरह बना लूँगा। उसके बाद साइड से उठाएँगे आटा, जो मैंने साइड में आटा है उसे उठा लेंगे। देख सकते हैं मेरी मठरी बन के तैयार हो चुकी है। अब इसे फ्राई करेंगे। आपको मैं एक उठा के दिखाता हूँ। एक ही शेप में, एक ही साइज़ में बन के तैयार हुई है, ना ज़्यादा बड़ी ना ज़्यादा छोटी। आप इसे चाय साथ सर्व कर सकते हैं। उसके बाद चढ़ाते हैं कढ़ाई। कढ़ाई चढ़ाने के बाद इसमें डालते हैं ऑयल। ऑयल को पूरी तरह से गर्म करेंगे, एक अच्छे टेम्परेचर पर लाएँगे ऑयल को पूरी हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे। उसके बाद इसी में सर्व कर देंगे मठरी, जो मैंने अभी मैदे की बनाई थी, मैदे और सूजी की। उसके सर्व करने के बाद में इसको अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। फ्राई करने के बाद में देख सकते हैं मेरी कड़क मठरी बन के तैयार हो चुकी है। अब इसे सर्व करेंगे एक प्लेट में। प्लेट में सर्व करने के बाद इसे ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे कम से कम आधे घंटे के लिए, तब इसका एक शेप आएगा कि एकदम तोड़ने पर एकदम कड़क मठरी दिखेगी और आपको क्रिस्पी दिख सुनाई देगी।
देख सकते हैं मेरी मठरी बन के तैयार हो चुकी है। अब इसे आपको दिखाता हूँ तोड़ के। एकदम लाजवाब, हेल्दी एवं टेस्टी। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना, एकदम लाजवाब बन के तैयार हुई है। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, दोस्तों में शेयर करना। ऐसी वीडियो पाने के लिए Arjun kitchen को सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नए रेसिपी में। जय हिंद, जय भारत। आप।